दोस्तों, अगर ये दो चीज़ें आप मिलाकर पी लेंगे तो डॉक्टर भी हैरान हो जाएंगे कि कैसे आपके पेट की चर्बी ऐसे गायब हो गई। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसा घरेलू नुस्खा आपके पेट की चर्बी मोटापा होने वाला है हमेशा के लिए ख़त्म। जी हाँ दोस्तों, इस नुस्खे के लिए आपको ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं नहीं है। आपके घर पर ही रही एक चीज़ काफ़ी है इस नुस्खे को बनाने के लिए। दोस्तों, पर इस नुस्खे को बनाना सीखने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान देना पड़ेगा। अगर आप बिल्कुल सही तरीके से इसे यूज़ करेंगे तो सालों की जमी चर्बी को ये नुस्खा बर्फ़ की तरह पिघला देगा। ये remedy tried and tested remedy है। मेरी डिलीवरी के बाद मैंने खुद इसे यूज़ किया है और इसे यूज़ करने के बाद मुझे बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट मिले हैं। अगर आप मेरी बताई हुई इस रेमेडी को यूज़ करेंगे तो आप खुद देखेंगे कैसे आपका वजन तेज़ी से कम होता है। आपको पहले दिन से ही असर दिखना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों, फटाफट से इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें ज़रूरत है यहाँ पर ज़ीरे की, यानी कि cumin सीड, जो कि हर किसी के घर में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। आप जानते हैं ज़ीरा हमारे वजन को घटाने में कितना ज़्यादा मदद करता है। वेट लॉस करने के साथ आपके बीपी को भी रखता है कंट्रोल। ज़ीरे में vitamin C, vitamin K, vitamin B one, B two, B three, vitamin E, protein, calcium, magnesium, potassium, zinc, copper, iron, carbohydrate जैसे कई पोषक तत्वों के साथ एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीऑक्सीडेंट गुण भी पाए जाते हैं, जो कि वजन को घटाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करते हैं।
दोस्तों
तो ये remedy tried and tested remedy है, क्योंकि इस रेमेडी को मैंने खुद यूज़ किया है और 10 दिन के अंदर मैंने अपना 5 किलो वज़न को कम किया है। आप यकीन नहीं करेंगे दोस्तों, एक बार इस नुस्खे को यूज़ करके देखिएगा, वन वीक्स के लिए आपको रिजल्ट अपने आप में खुद ही दिखने शुरू हो जाएंगे।
साथ ही
दोस्तों, ये रेमेडी उन महिलाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है जो घर पर ही रहती हैं और बिना Diet के और बिना एक्सरसाइज के अपने वज़न को घटाना चाहती हैं। एक बार इस नुस्खे को यूज़ करके देखिएगा, उनके सालों की जमी पेट की चर्बी, कमर की चर्बी, जांघों की चर्बी मोम की तरह पिघलने लगेगी। बहुत ही इफेक्टिव नुस्खा है, मैंने खुद इसे यूज़ किया है और इसके बाद मैंने सोचा कि जब मुझे इतने अच्छे रिजल्ट मिले हैं तो क्यों ना ये नुस्खे को आपके साथ भी शेयर किया जाए, इसलिए आज मैं आपके साथ ये रेमेडी शेयर कर रही हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको यहाँ पर ज़ीरा ले लेना है। तो ज़ीरा लेने के बाद अब आपको यहाँ पर कोई भी एक बर्तन लेना है जिस बर्तन में आप इस नुस्खे को बनाना चाहते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको इसमें एक चम्मच भर के यहाँ पर ज़ीरे का इस्तेमाल करना है। अगर आपके जो स्पून है वो थोड़ी सी छोटी है तो आप यहाँ पर डेढ़ चम्मच का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पर इसमें एक से डेढ़ चम्मच ज़ीरा ऐड कर देना है। उसके बाद आपको इसमें डेढ़ गिलास के करीब यहाँ पर पानी ऐड करना है। अब दोस्तों डेढ़ गिलास पानी हम इसमें इसलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि हमें इस पानी को खूब अच्छे से बॉयल करना है, यानी कि इसको खूब अच्छे से हमें पकाना है ताकि जो आधा गिलास पानी है वो पकते हुए ख़त्म हो जाए और पानी की क्वांटिटी पूरी एक गिलास बचे। तो इतना हमें इस पानी को बॉयल करना है। जितने भी न्यूट्रिएंट्स होंगे इस जीरे के वो इस पानी में आ जाएंगे, जो कि आपके फैट बर्न करने में आपकी बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे। दोस्तों यकीन मानिए, अब आपको यहाँ पर करना क्या है दोस्तों, अब आपको इस पानी को रख देना है गैस के ऊपर बॉयल होने के लिए।
दोस्तों
तो जीरे के अंदर इस तरीके से एंटीऑक्सीडेंट तत्व पाए जाते हैं जो शरीर में मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करते हैं, शरीर में जमी हुई चर्बी को ख़त्म कर देते हैं, बिल्कुल मोम की तरह पिघला देगा और फैट को जमने नहीं देगा। दोस्तों जीरा सिर्फ पेट के लिए, मोटापे के लिए ही नहीं, और भी बीमारियों में काम आता है। अगर किसी को हार्ट से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है तो जीरा उन सब दिक्कतों को भी दूर कर देता है। जीरे से हमारे हेयर भी काफ़ी अच्छे हो जाते हैं, स्किन अच्छी हो जाती है, खाने को पचाने में मदद करता है। अगर बार बार आपको गैस बनती है उसको भी जीरा ख़त्म कर देता है, बहुत सारी बीमारियों में बीमारियों को दूर करता है। और दोस्तों अब आपको इसे बहुत ही अच्छे से बॉईल करना है। आप देख सकते हैं गैस का फ्लेम मैंने मीडियम करा है, मीडियम फ्लेम पर इसे मैं अच्छे से बॉईल कर रही हूँ। दोस्तों इस ड्रिंक को लेने के साथ साथ आपको यहाँ पर अगर आप बहुत ज़्यादा मैदे वाली चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं जैसे कि समोसा, बर्गर, पिज़्ज़ा वगैरह, तो इन सारी चीज़ों को आपको यहाँ पर अवॉइड करना पड़ेगा अगर आपको अपनी मोटापे को ख़त्म करना है। दोस्तों अगर आप इन सारी चीज़ों को अपने Diet में शामिल करेंगे तो इससे आपको इस ड्रिंक को लेने से फिर कोई भी आपको रिज़ल्ट नहीं मिलेगा और फिर आप बाद में कमेंट करके बोलेंगे कि इससे तो हमें कोई भी फ़ायदा नहीं मिला है। तो आपको थोड़ा सा अपने खाने पर, अपनी Diet पर भी थोड़ा सा ध्यान देना है अगर मोटापे को कम करना चाहते हैं। और फिर मेरे बताए हुए तरीके से इस ड्रिंक को लेंगे तो आप देखेंगे कि आपको एक ही दिन में आपको फ़र्क महसूस होने लगेगा। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं बिल्कुल इसका जो पानी का कलर है बिल्कुल चेंज हो चुका है। इसका कलर आप देख सकते हैं जितने भी जीरे के गुण थे इस पानी में बहुत ही अच्छे से रिलीज़ हो चुके हैं।
अब दोस्तों आप लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आज का वीडियो आपको यूज़फुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और एक छोटा सा कमेंट करके मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, कहाँ कहाँ से वॉच कर रहे हैं, ताकि मुझे भी पता चल सके मेरी वीडियो कहाँ कहाँ तक पहुँच रही है। और जब आप लोगों के कमेंट आते हैं तो मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है। तो अब दोस्तों आपको करना क्या है, पानी को आपको यहाँ पर स्ट्रेन कर लेना है, यानी कि एक छन्नी की मदद से इस पानी को आपको यहाँ पर छान लेना है।
इस पानी
तो मैंने यहाँ पर आप देख देख ही सकते हैं कि मैंने यहाँ पर इस पानी को अच्छे से पकाया। उसके बाद मैंने इसको स्ट्रेन कर लिया। स्ट्रेन करने के बाद अब आपको इसमें एक चम्मच ऐड करना है हनी यानी कि शहद। दोस्तों शहद आपको यहाँ पर अच्छी क्वालिटी का ही यूज़ करना है। अगर आपके पास जो प्योर शुद्ध जो शहद होता है, अगर आपके पास वो है तो आप यहाँ पर वो यूज़ करिएगा, उससे आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे।
तो आप
तो यहाँ पर इसमें एक चम्मच शहद का इस्तेमाल करना है और इसे अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। अब दोस्तों मैंने यहाँ पर इसमें शहद का इसलिए इस्तेमाल किया है, एक तो शहद हमारे वजन को घटाने में तेज़ी से मदद करता है, दूसरा शहद भूख को कम करने में मदद करता है, जिससे हमारा पेट लंबे समय तक भरा रहता है और हमें भूख का एहसास नहीं होने देता है। हनी हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। हमारी स्किन पे ताजगी लाने के लिए जब हमारा मोटापा घटता है तो हमारी स्किन रूखी सी हो जाती है, तो शहद हमारे चेहरे पर अच्छे से चमक बनाए रखता है और आपके चेहरे को ग्लोइंग रखता है। और दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान देना है और जो शुगर के पेशेंट है वो हनी का इस्तेमाल ना करें और आप हनी की जगह यहाँ पर नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इस ड्रिंक को ऐसे ही पी सकते हैं। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं कि जो हमारा ड्रिंक है ये बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है, लेकिन आपको इसको किस तरीके से यूज़ करना है, किस तरीके से आपको इस्तेमाल करना है, अगर आप इसको बिल्कुल सही तरीके से यूज़ करेंगे तब आपको बहुत ही अच्छे इसके रिजल्ट मिलेंगे और बहुत ही तेज़ी से आपका फैट बर्न होने लगेगा। तो चलिए अब दोस्तों आप जानते हैं कि किस तरीके से आपको इस ड्रिंक को अपनी Diet में शामिल करना है।
दोस्तों
तो इस ड्रिंक को आपको सुबह सुबह खाली पेट इसको पीना है और इसको पीने के एक घंटे के बाद आपको कुछ भी नहीं खाना है और इसको पीने के एक घंटे के अंदर ही आपको कम से कम एक से डेढ़ लीटर गुनगुना पानी भी पीना है, जो आपके वजन को घटाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। सिर्फ आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपका पेट के अलावा आपके पूरे शरीर की चर्बी बहुत ही तेज़ी से पिघल जाएगी। आपको इसका सेवन दो टाइम करना है, एक बार सुबह, एक बार आपको शाम को इसका इस्तेमाल करना है। जब आप इसको शाम को पिएंगे तो खाने के दो घंटे के बाद आपको इसको पीना है। इससे आपके शरीर में कमजोरी नहीं आएगी। इसमें जो हनी का इस्तेमाल किया है वो आपके शरीर को ताकत देगा।
तो I hope दोस्तों आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा और इस रेमेडी को यूज़ करके ज़रूर देखिएगा और इसका फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।